शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें अरे वो कुछ नहीं यार वो एक्शली कुछ जरूरी काम था फिट सोगे तू रहने थे भाई सब ठीक है ना हाँ सब ठीक है तो ज्यादा दुरूरत है तो तू ताउजी से मदद मांग ले नहीं मेरा मतलब है कि अब इस उमर में अपने पापा से पैसे मांगते हुए मैं कैसा लगूँगा अच्छा चल चलते हैं शर्दा मेरा वेट का रही होगी ओकी अबे क्या होगी अपना खूंद सब कुछ ठीक तो है अरे बाबा मैं ठीक हूं ये वो बंटी के बेटे का पताया था ना मैंने तुमें तुम क्या सूचती रहती तो क्यों और क्यों है नहीं अब वो बच्चा ठीक तो है ना अब है अब है ठीक है अबीब ज्यादा गहरी चोटनी आई है पर फिर भी डॉक्टर ने बोला कि आज रात के लिए हॉस्पिटल में रखेंगे वो बिचारा बंटी बहुत घबरा गया था इसलिए थोड़े वग ज्यादा रूग गया अब है आप हाथ मों धो लिजे और मैं आपके लिए खाना निकाल देती हूँ हरे रुखिये अभी खाना मत खाये पहले पाकोड़ा पाटी हो जाए अरे भाई साब भापी हम बस खाना शुरूई किये थे आईये न आप लोग भी बैठिये वैसे यह पकोड़े तो ठंड़े हो गए लेकिन लगता है अब दोनों का गुस्सा अभी तक ठंड़ा नही हूँ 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 अरे वाज पहली बार वरुन आया है दोनों घरों का माहोल ठीक करने अरे ऐसा पहले तो नहीं हुआ है तो चाची आप ही तो कहती है न कि देर आये पर दुरूस्त आये तो बस मैं आ गया क्यों श्रदा जी बिलकुल श्रदा बेटा अपनी बहन की मदद नहीं करेंगी आप सब को पकोड़े परोस्ते में हाँ ताय जी आईए ना आप भी बैठे प्लीज आप सब लोग शुरू कीजे मैं बस अब ही आए मम्मी मेरे भी ना सर में बहुत दर्द हो रहा है और ये तला हुआ खाना तो मैं वैसे भी नहीं खाऊंगी तो मैं भी ना कमरे में जाकर सो जाती हूँ अरे भावी आप अभी ता कड़ी है बैठी है ना अरे जब से इन बच्चों के हाथ में हमने फोन क्या दे दिया है इनका सर्दा तो कुछ जादा ही बढ़ गया है आप भी लीजे ना बाइस का अरे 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 ये क्या हो गया लाइट कैसे चलोगी जिंदेकी का अंधेरा ना कमरे तक अंदर आ गया है अरे अब ये लाइट कैसे गुल हो गई भाभी अरे किसी कोई टॉस्त होगी आप सब बैठिये में देखता हूँ अहाँ आप है जा जा देख या कि हुआ क्या है बेटा ये भी तो फता करो कि हमारी लाइट गई है कि सबकी गई है अमें बहुत डर लग रहा है वरूं जी आई क्या अंधीदू कहा हो खीरती तू तू डर प्रॉब्लम आगे है अरे कमसे का मागे बताया तूसे या तो कोई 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 फोन कर लो कुछ ता करो कि पता तो चले क्या हो रहा है अर नहीं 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 ताउजी आए चुटा मोटा फ्यूद उडाओगा मैं देखता हूँ टॉच लेकर आता हूँ मैं अब सब बैठिये कि वहीं है झाल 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 ये पैट तुम्हेने टेबल के उपर रखा था नीचे कैसे गिर गया खुला क्यों हुए था अभई बेटा टॉच लेकर आईए हाँ ला रहा हूँ झाल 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 बेटा तुम टॉच लाने आया था या बिजली बनाने बस आई रहा था बुच जलिए चलो अप्र गया खुल लाए बाए अच्छ तो अप्रण दे डिला ले को बिला दा लो बताओ, यह लाइक क्या चली गई, गर्मा गरम पखोडे का स्वाद ही चला गया अब इन थंदे पखोड़ों से काम चलाना पड़ेगा भाभी, मैं भी खाना खा लेती हूं, मुझे भी दे दो अच्छा, अभी तो कह रही थी की टलाओवा खाने से तवियत खराब होती है हाँ, पर अभी तवियत होई ठीक हो गई, आराम क्या ना और भूप लग रही थी, तो मैंने सूचा की मैं भी खा लेती हूं हमें तो यह नहीं समझ में आ रहा है कि आज पकोड़ों की वज़े से यह तमाशा हो रहा है यह सब के दिमाग हिले पड़े है जी सर नहीं नहीं सर, वो दरसल कुछ सरूरी काम पढ़ गया था, इस वज़े से मैं पैसे नहीं दे के आई लेकिन हाँ फिकर मत कीजे, मैं आज खुद अपने हातों से किसी भी हालत में वेंडर को पैसे दे कर आऊंगी और सर, माफ कर दीजे का यह गलती दुबारा नहीं होगी ठीक है सर, ओके अब है, बॉस का फोन आया था, कह रहे थे कि पैसे लेने के लिए घर आ रहे हैं और खुद ही अपने हातों से वेंडर को पैसे देंगे बहुत नाराज थे वो सुरी यार, मुझे पहले पैसे ही पोचा के आने चाहिए थे एक काम करता हूँ, मैं पैसे निकाल लेता हूँ या हो अब है अब दो मिनटे है शदब, बैट में पैसे नहीं है क्या कह रहे है आप अब है, पैसे कहा जा सकते हैं हमें ढूदना होगा पैसे अचानक कैसे गायब हो जाएंगे अभी क्या ढूदना होगा पैसे? हम कमरे में कही होंगे देखते हैं शदब, हम खर पर तो डूंड रहे हैं लेकि मुझे अच्छे से यादा मेरे पैसे बैग में ही रखे थे हे भगवान, अब हम क्या करेंगे अभे? सर तो घर ही आ रहे हैं पैसे लेने के लिए उनको क्या जवाब देंगे? इतने भरोसे के साथ उनने ही जिम्मेदारी स्वापी थी अब है हम उनको क्या चवाब देंगे अरे इस घर में कुछ खिलाने पिलाने को है या नहीं है श्रद्धरानी या बाहर जाकर हम चाई पी ले ऐसा थोड़ी होता है अरे कप से सब चाई के लिए कह रहे है और तुम हो की अरे तनुचाची जड़ा हाला समयजने कोशिश कीजिए देखे कैसी हाला तो रखिए सब ठीक है बिटा? पापा जी पॉस ने पेंडर को देने के लिए 10 लाक रुपे दिये थे अब है ने उन पैसो को अपने बैग में रखा था चो अब मिल नहीं रहे क्या? 10 लाक रुपे घर से गायब है नहीं नहीं कमरे महीं होंगे इधर उतर रख दिया हो के तुम लोगोंने नहीं बुआ जी पूरा कमरा देख लिया कहीं नहीं मिल रहे है अब तो इस गायब में वह चोड़नी सोनिया भी नहीं रहती है वैसे गायब कैसे हो गए हम जा कर देखते हेलो सर्थ सर्थ आए रफ्टीस बैठीए बेठने का समय बिलकुल नहीं है मैं जल्दी में हूँ वेंडर उदर बेट कर रहा होगा मैं अपने पैसे लेने आया हूँ वो सर ऐसे कहीं मिल नहीं रहे पता नहीं कहां गय मिल नहीं रहे मिल नहीं मतलब सरदा मैंने दिये तो दे तुम्हें 10 लाग रुपए कहां गया मेरे पैसे सर फोड़ा समय दे दीजे पैसे घर पही है पस मिल लिए रहे हैं हम बूलगे आपको वापीज दे देते हैं हाँ सर घर में ही है मिल जाएंगे देखिए बाई साम जब तक मुझे मेरे पैसे नहीं मिलेंगे मैं कहीं नहीं जाने वाला यही बैठा रहूंगा सर आप कुछ चाय नाश्ता लेंगे क्या देखिए बैंजी मेरे लिए बेकार ही इतनी परेशानी उठानी की कोई जरूरत नहीं आपको लेकिन अगर मेरे पैसे नहीं मिले तो आप सब की परेशानी जरूर बढ़ने वाली हैं अब भै एक मिनद भै शुरू से याद कीजिए कहीं आपने पैक खोला हो और पैसे गिर गए हो यह कहीं धक्का वक्का लगा हो जुसे कहां पैसे गिरे हो याद कीजिए धंग से सुबह जब निकला तो बाइक का टायर पंचर हो गया उसके बाद बंटी के बेटे को हॉस्पडल लेकर गया फिर रात तक वहीं था फिर उसके बाद जब पैदल निकला तो भाई मिल गया रास्ते में गाड़ी में बैटके उसके साथ घर आ गया हाँ गाड़ी से उतरते वक एक पर पैसे नीचे गिर गए थे पर शायद मैने पैसे उठा के बैग में वापिस डाले थे मैं फिर भी एक बार गाड़ी में देख लेता हूँ हाँ आप प्लीज वहाँ चेक कीजिए मैं तब तक घर के अंदर चेक करती हूँ हाँ अच्छा वरुन जी सुनिये ना आप प्लीज ओफिस से जल्दी आएगा आज ढूब तरी गाड़ी देखनी तिह बार फेरी गाड़ी पर क्यों और तू इतना घबराया व क्यों पैसे नहीं मिल रहे हैं वह जाद है काल उतरते पैसे नीचे गर गए थी तुबस वह एक़ देखनी थी यार हाँ जाद है पर यह भी याद है कि उसी वक्त तुने वह पैसे वापस में रख लिया थे मुझे भी यही लग रहा है मैने उठा लिये थे पर अब पैसे मिल नहीं रहे हैं पस एक बाद देखना यहार बता चल जाएगा कि कि इधर उदे गिर ना गया हूँ अरे जब वरुन जी ने बोला ना कि पैसे तुम्हें उठा लिये थे तो फिर क्यो गाडी चक करनी है तुम यह चाहर हो कि वरुन जी ने तुम्हारे पैसे रख लिये अरे मैंने अज़ अग्या बाई ऐसा नहीं है पैसे नहीं मिल रहे और बहुस घर पर आठा हुआ है एक ब पिस बढ़ मिल जाए एक भगवान पता नहीं वह पैसे कहा रह गए बस अबे को वह गाडी में बिल जाए तो यह बलात ले का बहुत देखते है श्रिता, याद करो, शाहिद तुम्हे याद आजाए, कहां रखे थे तुम्हे? सुपरा शुफथी? मिरे भीनी ते रखे, याद, कैसे कैसे गायाओ, वुसुपखते ने? डूत समझ में यहाते, क्या करो वरुन जी ने कहा ना, की तुम्ही को दिया था तु जाके घर में चैक करो ना तुम्हारी पास होनी चाहिए, हमारा टाइम क्यो वेस्ट कर रहा हूँ किसी तेख, तू चिंदा मत कर, एक बाद शान दिमाग से उपड़ ही देख, ऐसे मिल जाएंगे सद्दा, और कितना समय लगीगा सद्दा, ये तुमारा बास तुना, हमरा सर खाने वाला चैरा बना कर बैठा है अब क्या करोगी तो, कोई बात में भॉजी, मैं बात सम्हाने के कोशिश करती हूँ अब मैं देखती हूँ पापा, भाईया, पुलीस आई है पुलीस क्यों है? सीने मैंने ही बुलाया है, आप सब का नाटक में पहले ही समझ चुका था आप में से श्रद्धात रिपाटी कौन है? चीप, मैं हूँ श्रद्धात रिपाटी कमपणी के 10 लाख रुपए चुराने के जुर्म में हमारे पास आपके गिरफतारी का वारंट है सर्थ, हम सुबा से इनके पैसे डूण रहे हैं और मुझे अच्छे से याद है मैंने पैसे बैग में ही रखे थे पता नहीं सुबा वो बैग से गायब हो गए ऐसा है मिश्टर त्रिपाडी कि पैसे कभी अपने आप इधर उधर नहीं होते आए लोगों की बेहमानी पैसे को इधर से उधर करती है कॉंटेबल ले चलो इसे रुकिये सर अब शद्दा को छोड़ दीजी और मुझे ले जाए जिस बैग में से पैसे मिले वो बैग भी मेरा है सर भया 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 प्लीस रुक जाओ झाल